Good morning students, welcome back to computer science exam crack channel. तो आज हम इस वीडियो में टोपोलॉजी की कंटिन्यूशन में हमने प्रीवियस वीडियो में बस टोपोलॉजी और star टोपोलॉजी किया था। आज हम करेंगे Mesh topology और ring topology. अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो बच्चों पहले आपको टोपोलॉजी से वाली जो बस और star टोपोलॉजी की है वो वीडियो आपको देखनी पड़ेगी, तभी आपको ये अच्छे से समझ आएगी, क्योंकि उसमें मैंने कुछ बेसिक पॉइंट्स भी बताए हैं। तो आज के इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं Mesh topology से। जैसे कि Mesh का मतलब क्या होता है कि आपस में एक दूसरे से मिला जुला सा। तो ये जो डायग्राम है बच्चों, ये Mesh topology का। Mesh topology में क्या होगा कि हर एक डिवाइस अपने जो नियरेस्ट उसके नेबर्स होते हैं, नियरेस्ट भी नहीं बोलूँ मैं यहाँ पर, अपने सभी डिवाइसेस जितने भी नेटवर्क के अंदर डिवाइसेस होते हैं सबसे कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो ये Mesh topology है बच्चों, आप देख रहे होंगे जो ए है, ए बी से भी कम्युनिकेट कर सकता है, डी से भी कम्युनिकेट कर सकता है और सी से भी कम्युनिकेट कर सकता है। तो ये every device which is in network, उस सबके साथ एक डिवाइस जो कम्युनिकेट कर सकता है, इसको हम Mesh topology कहते हैं। अब आपको इतना तो पता ही था, अब जो हमें डिस्कस करना है अपने एग्जाम के लिए हमें प्रिपेयर करना है वो क्या करना है बच्चों, हम यहाँ पर वही पैरामीटर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पैरामीटर क्या था, नंबर ऑफ केबल्स, ठीक है, कितनी केबल्स की यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी। दूसरा पैरामीटर था असेस करने का हमारे पास नंबर ऑफ पोर्ट। तीसरा पैरामीटर था हमारे पास यहाँ पे रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी एक पैरामीटर था बच्चों हमारे पास कॉस्ट का, और एक जो लास्ट पैरामीटर था वो हमारे पास था सिक्योरिटी का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखना है कि नंबर ऑफ केबल्स यहाँ पर कितनी रिक्वायर होती हैं, क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि क्वेश्चन जो आएंगे यहाँ से, ये मत समझ लेना कि सिर्फ आपसे टोपोलॉजी के नाम पूछे जाएंगे, टोपोलॉजी के नाम फॉरगेट it, ठीक है। वो हो सकता है स्टेट में आपने जब जो आपने बेसिक टेस्ट दिया है उसमें आपसे पूछ लिया गया होगा, लेकिन यहाँ पर आपसे एटलीस्ट ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। कॉम्पिटिशन टफ है तो आपको उसी तरीके से प्रिपरेशन करनी है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन होंगे बच्चों इस टाइप के क्वेश्चंस होंगे कि कितनी नम केबल्स रिक्वायर्ड होती हैं आपकी Mesh topology में, कितनी केबल्स रिक्वायर्ड होती हैं बस में, कितनी केबल्स रिक्वायर्ड होती हैं आपकी star और रिंग में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर ऑफ केबल्स की। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर कि जैसे आपके पास ए है, ए डिवाइस है, तो यहाँ पर कितनी केबल कितने डिवाइसेस से कनेक्ट है ये, एक से, सॉरी डी से, सी से और बी से। तो कितनी केबल्स की रिक्वायरमेंट हो जाएगी बच्चों यहाँ पर, एन माइनस वन, ठीक है, n minus one, n minus one में क्या हो जाएगा कि ए को जो है तीन केबल्स की रिक्वायरमेंट होगी कनेक्ट होने के लिए। अगर वो टोटल पूछता है तो टोटल में आपके पास यहाँ पर आ जाएगा बच्चों n into n minus two, तो टोटल केबल्स कितनी है। अब n minus one तो एक डिवाइस को जरूरत है, ठीक है। अब आपके पास n devices है तो n कर दिया मैंने, अपॉन टू कर दिया, ठीक है। अब आप देखो कैलकुलेट करके देखो n क्या है, यहाँ पे नंबर ऑफ नोड है, यहाँ पर आपके फोर है, फोर, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, फोर माइनस वन और ये टू, ये हो जाएगा आपका सिक्स। तो कितनी केबल्स की रिक्वायरमेंट हुई बच्चों, आप काउंट कर सकते हो, चार, एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, छह केबल की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। तो इस तरीके का ये फॉर्मूला आपको याद करना है। अगला है बच्चों number of port. Number of ports कितने होंगे। अब आप देख रहे हो यहाँ पर जो ए डिवाइस है वो तीन डिवाइसेस से कनेक्ट है, तो नंबर ऑफ पोर्ट कितने हो जाएंगे बच्चों, यहाँ पर n minus one हो जाएंगे एक डिवाइस के लिए। और टोटल आपको नेटवर्क के पूछे तो आपको फिर क्या कर देना है, n into n minus one कर देना है, यानी कि फोर इंटू थ्री ट्वेल्व जो है आपको पोर्ट की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। क्योंकि हर एक डिवाइस को तीन तीन की जरूरत है, तीन की इसको, तीन की इसको, तीन की इसको, तीन की इसको, तभी वो कनेक्ट हो पा रहे हैं, ठीक है। अब है बच्चों रिलायबिलिटी की बात। रिलायबिलिटी जो Mesh topology होती है ना, सबसे ज्यादा रिलायबल होती है। सबसे हाईएस्ट रिलायबिलिटी किसकी होती है, Mesh topology की होती है। star टोपोलॉजी की बिल्कुल नहीं होती क्योंकि वो हब से कनेक्ट होती है। हब खराब हो गया तो सब कुछ खत्म हो गया हमारा। ऐसी bus टोपोलॉजी सारे के सारे सिस्टम जो है एक बैकबोन केबल से कनेक्ट होते हैं, बैकबोन केबल में ही प्रॉब्लम आ गई तो वहां पर भी आपकी रिलायबिलिटी जो है खत्म हो गई। तो यहाँ पर जो है बच्चों रिलायबिलिटी सबसे ज्यादा हाईएस्ट होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है, जिसको हम डेडिकेटेड बोलते हैं, ठीक है। अब जो है आप डिवाइस ए को सी के साथ कम्युनिकेट करना है तो इस केबल के थ्रू करेगा, बी के डी के साथ करना है तो यहाँ करेगा, और बी के साथ करना है तो इस केबल के थ्रू करेगा, ठीक है। तो ये पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है बच्चों। तो रिलायबिलिटी क्या होगी, बहुत ज्यादा हाई होगी। मान लो कोई केबल खराब हो गई है, मान लो आपका जो ए है सी से डी से कम्युनिकेट करना चाहता है, ठीक है, एक तो उसके पास डायरेक्ट पाथ क्या है, ये वाला, ये वाली केबल अगर खराब हो जाती है तो वो कैसे कर सकता है, ए से सी और सी से डी भी जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो रिलायबिलिटी बहुत ज्यादा है। अगली बात है कॉस्ट की। अब आप देख रहे हो बच्चों केबल्स की तो बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है, आप देख रहे हो कि यहाँ पे सिक्स केबल की रिक्वायरमेंट्स हैं जब आपके पास एन की वैल्यू फोर है, ठीक है। तो केबल्स अगर ज्यादा हो जाती हैं तो क्या होगा, कॉस्ट तो बढ़ेगी बढ़ेगी ना, आपको परचेज करनी पड़ेगी केबल्स, ठीक है। अब बात करते हैं हम सिक्योरिटी की। सिक्योरिटी भी है बच्चों, सिक्योरिटी भी हाईएस्ट सिक्योरिटी है। वो कैसे? Again I will take point to point example कि हर एक डिवाइस अपने डेडिकेटेड पाथ के थ्रू दूसरे डिवाइस के साथ कम्युनिकेट करती है, ठीक है, तो किसी दूसरे के पास तो उसका मैसेज जाएगा नहीं, तो ये सिक्योर भी है, ठीक है। तो Mesh topology काफी अच्छी टोपोलॉजी है सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, रिलायबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आपका बजट अच्छा है तो। बजट अगर कम है तो तब आप bus टोपोलॉजी को प्रेफर करोगे, ठीक है, ring topology को प्रेफर करोगे। ये कॉस्ट हाई है बट सिक्योरिटी अगर चाहिए तो आपको कुछ ना कुछ तो इसमें पे करना पड़ेगा, रिलायबिलिटी अगर चाहिए तो आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था कॉन्सेप्ट बच्चों Mesh topology का। अब हम बात कर लेते हैं ring topology की। जो ring topology है ना बच्चों, ring topology जस्ट क्या है, जैसे bus टोपोलॉजी मैंने बताया था ना, bus टोपोलॉजी में यही तो बताया था मैंने कि ये एक केबल है जिसमें आपके आ, आ, ये टैप पॉइंट आ गए और ये सिस्टम हो गया, ठीक है, ये हो गया आपका, इस तरीके से ये सिस्टम कनेक्ट हो गया और यहाँ पर आपके पास एक और कनेक्ट हो गया। तो ये क्या है, एक bus टोपोलॉजी थी। जस्ट क्या किया, कुछ भी नहीं किया, इसके जो एंड पॉइंट को वापस कनेक्ट कर दिया इसके फर्स्ट पॉइंट से, एक साइकिल बना दिया, इसको मोड़ के हमने एक रिंग बना दिया, ठीक है। केबल एक ही है, ठीक है, बस हमने इसको रिंग बना दिया है। तो ये आपकी ring topology है। अब ring topology में पहले हम इन पॉइंट्स की बात कर लेते हैं, आगे थोड़ा सा मैं डिस्कस करूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगी, आगे बताऊंगी जब हम एल्गोरिथम्स करेंगे ना, उसमें मैं बताऊंगी ring topology का क्या फ़ायदा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं number of cables, number of cables की रिक्वायरमेंट होगी, एक आपकी ये वाली केबल जाएगी, बाकी जितनी भी आपकी जो डेडिकेटेड है वो आपकी जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने क्या बताया था, एन प्लस वन केबल्स की रिक्वायरमेंट होगी, जस्ट मतलब जैसा bus में बताया था ऐसा ही यहाँ पर है। उसके बाद आपके number of port, number of port N ही होंगे, जितने डिवाइस होंगे उतने ही पोर्ट होंगे, ठीक है। रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी यहाँ पर भी नहीं है बच्चों, मैं एक ही तो केबल है, इसी केबल को टैप करके तो अलग अलग डिवाइसेस कनेक्ट करें करके, तो यहाँ पर अगर आपकी केबल में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो कनेक्शन क्या होगा, सबका सबका ही कनेक्शन खत्म हो जाएगा, सारे के सारे सिस्टम क्या डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। रिलायबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। नो रिलायबिलिटी और लेस रिलायबिलिटी लिख सकते हो, नो और लेस, ठीक है। अगला पॉइंट है कॉस्ट का। कॉस्ट तो देखो कम ही है कि आपको केबल्स की requirement N plus one cables की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी <clears throat> यहाँ बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो आपका डाटा जाएगा वो सारे रिंग में सर्कुलेट करेगा, वो ऐसे सर्कुलेट करेगा। अब सिक्योरिटी को हम थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे with the help of token, ठीक है। टोकन का कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा, बट वो हम एल्गोरिथम करेंगे, पूरे पूरे प्रोटोकॉल करेंगे C S M S C D के अंदर कि टोकन रिंग क्या होती है और किस तरीके से वो काम करती है। तो अभी जो टोपोलॉजी के अंदर जस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि सिक्योरिटी नहीं है, रिलायबिलिटी नहीं है, कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं लगती है, <clears throat> इतने नंबर ऑफ केबल्स लगती हैं और इतने इसके पोर्ट हैं। तो ये था बच्चों अभी तक आपका ring topology और Mesh topology. एक और टोपोलॉजी बचती है जिसको हम हाइब्रिड टोपोलॉजी कहते हैं। अब जो हाइब्रिड टोपोलॉजी है ना बच्चों, अब जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि हाइब्रिड मतलब बहुत सारी टोपोलॉजीज को यहाँ पर मिक्स किया हुआ है, कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो आपके पास बस है, ठीक है, यहाँ पे आपने यहाँ पर बना दी है बस टोपोलॉजी, ये डिवाइस यहाँ कनेक्ट कर दिया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ए बी और सी, ठीक है। इधर हम बना देते हैं star टोपोलॉजी, बीच में हम हब लगा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक डिवाइस कनेक्ट कर दिया ए, यहाँ पे बी कर दिया, यहाँ पे सी कर दिया, यहाँ पे डी कर दिया। अब इन दोनों को आप कनेक्ट कर सकते हो with the help of cable, ठीक है। ये आपकी केबल यूज हो जाएगी यहाँ पर। और, और भी आप आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप और जो आपकी टोपोलॉजीज है उनको भी यहाँ पर कंबाइन कर सकते हो। मान लो रिंग है आपकी, रिंग को भी आप कंबाइन कर सकते हो यहाँ पर। ये आपका ए बी सी डी आ गया, इसको भी आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों क्या है कि मान लो चलो इससे कनेक्ट करना यहाँ हो जाएगा, तो ये जो है आपका हाइब्रिड है। तो हाइब्रिड के अंदर आप ऐसे जजमेंट नहीं कर सकते कि ये हाइब्रिड अच्छी है या नहीं है। और इसकी बेसिकली रिक्वायरमेंट क्या होती है, जब हमारे पास जो नेटवर्क होता है वो अलग-अलग एरियाज में होता है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि हर जगह एक टोपोलॉजी तो फॉलो होती नहीं है, हर एक लैब के अंदर, हर एक नेटवर्क के अंदर अलग-अलग टोपोलॉजी यूज होती है। अब जब हम इंटरनेट की बात करते हैं तो इंटरनेट के अंदर हमें तो पता ही नहीं, हम कोई भी सिस्टम एक्सेस कर लेते हैं वो किसी भी नेटवर्क को बिलोंग करता है, ठीक है। तो वहां पर कौन सी टोपोलॉजी है वो हमें नहीं पता। तो हाइब्रिड क्या है, जस्ट एक कॉम्बिनेशन है, ये आपको डिफरेंट टोपोलॉजीज के दो नेटवर्क को भी आपस में कम्युनिकेट कराने में हेल्प करता है। वो हम आगे पढ़ेंगे कि किस तरीके से वो हेल्प करता है। तो ये था बच्चों आज का टोपोलॉजी का चैप्टर। टोपोलॉजी हमारी कंप्लीट हो गई है, ठीक है। तो इसमें मैंने दो वीडियोस डाल दी, एक तो ये वाली है, एक इससे प्रीवियस वाली। आप प्लीज़ उनको देख लेना, उनके पैरामीटर्स के बेस पर एक बार असेस जरूर करके देख लेना।
तब ये आपको जो टॉपिक है अच्छे से समझ आ जाएगा और इससे रिलेटेड कितना भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आए आप उसको इजीली सॉल्व कर लेंगे। तो आज के लिए बच्चों इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे और वीडियो अगर पसंद भी आया है तो इसको लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और क्योंकि हम नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक लेकर आएंगे जो कि हमारा फिजिकल लेयर से रिलेटेड होगा। Thank you very much.